हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? asha Karti हूँ बढ़िया ही होंगे, अपने घरों में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त भी होंगे दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों को इस फ़ोटो से दिखाऊंगी कि PNG कैसे बनता है। तो दोस्तों मैं लाइव प्रूफ के साथ आप लोगों को दिखाऊंगी कि PNG कैसे फ़ोटो बनता है। तो आप लोग मेरे वीडियो में कंटिन्यू लगे रहिए दोस्तों। अगर मेरे नए ये इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और जिस प्रकार से मैं बताऊंगी दोस्तों आप लोगों को PNG photo बनाना, उस प्रकार से आप लोगों को कोई नहीं बताएगा दोस्तों। मैं बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही अच्छे ढंग से बताऊंगी दोस्तों PNG photo बनाकर और अपने YouTube के थंबनेल पे कैसे लगा सकते हैं दोस्तों। तो आज चलिए आप लोगों को बीच में मैं दिखा रही हूँ कि PNG photo कहाँ से बनता है, किस प्रकार बनता है। तो आप लोग कंटिन्यू मेरे वीडियो में लगे रहिए, ठीक है दोस्तों। तो मैं चलती हूँ अब बैक, ठीक ना। तो चलिए मैं यहाँ पे आ जाती हूँ और उसके बाद से मैं प्ले स्टोर में जाऊँगी, ठीक है ना। प्ले स्टोर में जाने के बाद मैं यहाँ पे सर्च करूँगी फ़ोटो रूम, ठीक है ना। फ़ोटो, photo room देखिए आकर तैयार हो गया है, ठीक ना, आ गया है। तो मैं इसको देखिए मेरा हो चुका है। वैसे मैं इंस्टॉल इसको पहले ही मैं अपलोड कर चुकी थी, फ़ोटो रूम मैं कर दी हूँ, ठीक है ना। तो फ़ोटो रूम में आप लोग देखिए यहाँ पे आ चुका है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो मैं इसको ओपन करूँगी, ठीक है ना। ओपन कर दी, ठीक है। तो ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो देखिए यहाँ पे खुल चुका है, ठीक है। तो ये मेरा फाइल फ़ोटो रूम का खुल चुका हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं इसको चलूँगी, देखिए जो आप प्लस का निशान दिख रहा है ना, स्टार्ट फ्रॉम फ़ोटो लिखा है, तो इस पे अब क्लिक करना है हमको, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे क्लिक करने के पा-, बाद दोस्तों आप लोगों को कौन सा फ़ोटो लगाना है मैं बताई हूँ ना आप लोगों को कि कौन सा लगा सकते हैं PNG photo बनाकर आप लोग। तो मैं इसमें से सर्च करती हूँ, ठीक है। तो इसमें से मैं कौन सा फ़ोटो लगाऊं आप लोगों के बीच में, तो चलिए मैं ये वाला कर देती हूँ, ठीक है। तो देखिए मेरा ये तैयार हो गया, देखिए ये हुई PNG photo. तो ये तो तैयार हो गया है यहाँ तक, लेकिन इसको अभी क्लीन करने के लिए और भी हमको अभी बहुत बहुत कुछ करना है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए आप लोग दिख रहा होगा ना, वाइट लिखा है, ब्लैक लिखा है, ट्रांसपेरेंट लिखा है, ओरिजिनल लिखा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बीच में दिखाऊंगी कि किस पे करना है, ट्रांसपेरेंट पे जाना है दोस्तों। देखिए दोस्तों इतने आसान भाषा में मैं आप लोगों को समझा रही हूँ, इतना आसान भाषा कोई आप लोगों को समझाएगा नहीं दोस्तों। और मेरे वीडियो को आप, अगर आप लोग इग्नोर करके चले गए ना तो सोचिए आप लोगों को कुछ भी नहीं, कोई मेरे जैसा सिखा नहीं पाएगा। तो आप लोग चलिए मैं ट्रांसपेरेंट पे कर देती हूँ क्लिक, ठीक है ना, यहाँ पे मैं कर दे रही हूँ। तो देखिए ये मेरा कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। अब इसके बाद अब चलेंगे हम एक्सपोर्ट पे। कहाँ चलेंगे? एक्सपोर्ट पे। एक्सपोर्ट पे यहाँ पे जाने के बाद क्लिक कर देंगे हम, ठीक है ना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसमें बीच में आ जाता है दोस्तों ये सब, तो यहाँ से हम कट कर देंगे, ऊपर से यहाँ से कट कर देंगे। तो देखिए मेरा एक्सपोर्ट हो गया था। उसके बाद से यहाँ पे लिखा है सेव टू गैलरी शेयर लिखा है, ऊपर लिखा है रिमूव लोगो। तो हमें किस पे करना है? तो हमको गैलरी में करना है, तो गैलरी में ही तो करेंगे हम। तो चलिए आप लोग देखते रहिए। मैं यहाँ पे जो नीचे की तरफ तीर बना है सेव टू गैलरी, यहाँ पे मैं क्लिक कर देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए ये कंप्लीट हो चुका है और ऊपर से हम कर देंगे। तो दोस्तों अभी आ चुके हैं अभी हम बैक, और आप लोगों को कैसा लगा ये PNG photo दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और मैं जितना अच्छे ढंग से समझाई हूँ दोस्तों, शायद ही कोई यूट्यूबर होगा जो आप लोगों को समझाएगा। तो मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और मेरे वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों, ताकि मैं अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन पे वीडियो आप लोगों के बीच पे लेकर आती रहूं दोस्तों। तब तक के लिए आज का इतना ही दोस्तों, फिर मैं अगले बार अच्छे वीडियो पर आप लोगों से मुलाकात होगी और अच्छे अच्छे मैं वीडियो लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर।